हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Saudi Arabia और Iranian Foreign Minister इंडिया के अंदर विजिट करेंगे और ये विजिट बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है क्योंकि अफगानिस्तान सिचुएशन पर एंगेजमेंट के अलावा बायलैटरल डिस्कशन भी इस मीटिंग के अंदर होंगे। इनके अलावा रिसेंटली आपने देखा होगा यूनाइटेड स्टेट और रशिया के सिक्योरिटी चीफ और इंटेलिजेंस चीफ जो है इंडिया के अंदर आए। इसके जस्ट बाद सऊदी अरब और Iranian Foreign Minister भारत के अंदर आएंगे, ये कंफर्म कर दिया गया है। और इसमें मेन डिस्कशन होगा अफगानिस्तान के ऊपर। भारत कोशिश कर रहा जितने भी पार्टनर कंट्री है इंडिया की उनके सबके साथ डिस्कशन किए जाए। अगर आप ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे Saudi Arabia और ईरान की तो वेस्टर्न एशियन कंट्री, इसको मिडिल ईस्ट भी बोलते हैं। अगर आप यूनाइटेड स्टेट के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे तो Saudi Arabia की ज्योग्राफिकल एरिया बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा ईरान भी एक अच्छी खासी ज्योग्राफिकल एरिया को कवर करता है और Saudi Arabia बहुत सारी कंट्रीज़ को जो है वो खासकर मिडिल ईस्ट में या आप गल्फ़ कंट्रीज़ की बात करें तो उसको शेयर करता है। तो ज्योग्राफिकली बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों की दोनों कंट्री। हालांकि Saudi Arabia और ईरान के रिलेशन जो है अभी तक इतने अच्छे नहीं कह सकते। इराक कोशिश कर रहा है कि ईरान और Saudi Arabia के बीच में बायलैटरल रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करने की या इनमें जो इश्यूज़ है उनको सॉर्ट आउट करने की। और ये कंट्री एक राइवल की तरह आपको देखने को मिलेगी यमन में। और एक ग्रुप जो है वो Saudi Arabia एक ग्रुप को बैक करता है, दूसरा ग्रुप को बैक करता है ईरान। हालांकि इन सब के बीच में अफ़गानिस्तान को लेकर लगभग अरबियन कंट्रीज़ की जो बात करें तो वो आपको अफ़गानिस्तान में जो नई गवर्नमेंट बनी उसको अभी उन्होंने नोटिफाई नहीं किया या रिकग्नाइज नहीं किया। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे ईरान के अंदर नई सरकार बनी, ईरान के नए फॉरेन मिनिस्टर जो हैं आमिर, ये भारत के अंदर विजिट करने वाले थे मंडे को, लेकिन मंडे को विजिट जो थे उसको पोस्टपोन किया गया। उसके पीछे एक वजह है क्योंकि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग होने वाली है और अब ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि एक और डेट अनाउंस की जाएगी जिसके बाद ये भारत के अंदर आएंगे। अपने आप में इंपॉर्टेंट है। उसी तरीके से Saudi Arabia के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं प्रिंस फैजल बिन फरहान अल सऊद, ये इंडिया के अंदर आएंगे और ये पहली इनकी विजिट होगी एज ए फॉरेन मिनिस्टर, ये अपने आप में इम्पोर्टेंट है। देखिए एक चीज़ बताई गई कि बायलैटरल डिस्कशन होगा, यानी Saudi Arabia और इंडिया के बीच में bilateral bilateral in the sense कि दो कंट्री के जो रिलेशन है उनके बारे में डिस्कशन किया जाएगा। इनके अलावा अफगानिस्तान की कंपोनेंट के अंदर रहने वाला है, अफगानिस्तान एक सेंट्रल और कोर आइडिया की तरह रहेगा इस पूरे इवेंट के अंदर। इनके अलावा यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, इन कंट्रीज से भी लगातार बायलैटरल लेवल पर डिस्कशन किया जा रहा है। हालांकि माना जाता है कि दोनों कंट्री जो है राइवल कंट्रीज है Saudi Arabia और ईरान, लेकिन भारत ने कोशिश करी हमेशा कि दोनों के बीच में एक बैलेंस एस्टेब्लिशमेंट किया जा सके। हालांकि ईरान के साथ रिलेशन थोड़े से कमज़ोर हुए थे, उसके पीछे वजह थी क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जब प्रेसिडेंट थे यूएस के, तब उन्होंने कार्ट्स एक्ट के कुछ प्रोविजंस को एक तरीके से उसकी वजह से रिस्ट्रिक्ट कर दिया था जो हम फ्यूल परचेज करते थे ईरान से, और उसकी वजह से कई कई सारे प्रोजेक्ट डिले हुए और कई सारे प्रोजेक्ट को कैंसिल करना पड़ा। हालांकि भारत सरकार यानी जब भारत में पिछले छः सात सालों में देखेंगे जो नई गवर्नमेंट बनी है उनके रिलेशन Saudi Arbia और यूएई इन कंट्री से बहुत अच्छे रहे हैं और इस खासकर कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स को लेकर, एनर्जी सेक्टर को लेकर कंसर्न रहते हैं दोनों कंट्रीज़ के बीच में, चाहे ईरान हो चाहे Saudi Arabia हो, Saudi Arabia या यूएई हो, राइट। लेकिन 1996 में जब तालिबान सरकार बनी थी या तालिबान ने कैप्चर कर लिया था अफगानिस्तान को, इस बार थोड़ी अलग है क्योंकि Saudi Arbia और यूएई ने पहली बात तो रिकग्नाइज नहीं किया है, दूसरी बात इन्होंने अभी तक भी मतलब जो तालिबान सॉरी अफ़गानिस्तान के अंदर काबुल के अंदर जो इनकी एम्बेसीज है उनको बंद कर दिया या एक तरीके से कंटिन्यू नहीं किया। इसी तरीके से कोशिश की जा रही है कि तालिबान अपनी एम्बेसीज को कंटिन्यू करना या एक तरीके से तालिबान ये कोशिश कर रहा है कि जितनी भी कंट्रीज़ खासकर इस्लामिक कंट्रीज़ उनको रिकग्नाइज़ करें, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है क्योंकि बहुत ही कम कंट्रीज़ ने अभी रिकग्नाइज़ किया है। और जितने भी आप देखेंगे तालिबान सरकार में जितने भी मिनिस्टर अभी बने हैं उन मिनिस्टर में से बहुत सारे तो ऐसे हैं जो कि यूनाइटेड नेशन या यूएस की लिस्ट के अंदर डेजिग्नेटेड टेररिस्ट के अंदर काउंट किए जाते हैं। इसके अलावा हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर साहब ने बातचीत करी थी अफगानिस्तान सिचुएशन को लेकर और अभी जो काबुल के अंदर रिप्रेजेंटेशन या गवर्नमेंट बनी थी, इस सब चीज़ों को लेकर ईरान, इंडिया, Saudi Arabia कैसे कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं, इन सब चीज़ों को लेकर डिस्कस किया गया। और जब भारत अपने नागरिकों को इवैक्यूएट कर रहा था उस दौरान भी भारत ने पाकिस्तान का जो एयर स्पेस उसको यूज़ नहीं किया था, बल्कि ईरान के एयर स्पेस को यूज़ किया था। देखिए दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लेते हैं कि भारत के लिए ईरान क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ईरान अगर हमारे मान लेते हैं कि ईरान के साथ हमारे रिलेशन अच्छे नहीं है, पाकिस्तान के साथ हमारे रिलेशन बिल्कुल अच्छे नहीं है, इस रूट से हम फ्लाई करना, ये वाला चाइना के साथ रिलेशन भी अच्छे नहीं है और इससे एक तरीके से फ्लाई करना इतना आसान नहीं है, तो हमारे पास ऑप्शन नहीं बचता एयर स्पेस को लेकर। तो यहाँ पर आप देखेंगे इराक से बहुत लंबी विजिट करनी पड़ेगी अगर मान लेते हैं कि हमें किसी भी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के अंदर जाना है। इसके अलावा international north south transport corridor के लिए भी ईरान की उतनी ही रिक्वायरमेंट है। तो ईरान, Saudi Arabia और इसके आसपास जितनी भी कंट्रीज है ज्योग्राफिकल लोकेशन के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके बारे में भी आप कंटिन्यू ज्योग्राफिकली मैपिंग करते रहिए क्योंकि आ, सवाल होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा इस बार, क्योंकि ये वाला पूरा रीजन वेस्टर्न एशिया या मिडिल ईस्ट जो है पूरा न्यूज़ में है, तो सवाल हो सकते हैं। तो ये एक छोटा सा वीडियो था। आने वाले टाइम में केवल शॉर्ट वीडियोज़ ही होंगे, एक मॉर्निंग में एक इवनिंग में, इसमें पर्टिकुलर चाहे वो पीआईबी से हो, इंडियन एक्सप्रेस से हो, पर्टिकुलर कोई न्यूज़ से हो, द हिंदू से, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा उसके बारे में डिस्कस करेंगे। The Hindu proper newspaper नहीं आएगा, उसके पीछे वजह मैं सिंपल से बता दूं क्योंकि मेरे बैक टू बैक एग्जाम है तो एक डिस्टर्बेंस क्रिएट ना हो। हालांकि पीडीएफ जो होगी द हिंदू की वो 10 अक्टूबर तक आपको एज it is मिलेगी, कोशिश करेंगे उसके बाद भी आपको मिलती रहे। और उसके बाद आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, ना लगे तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। Thank you all, जय हिंद।